दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि इनकम टैक्स की जो नई सेक्शन है 194Q जो कि 1 जुलाई 2021 से एप्लीकेबल है। अगर हम किसी सप्लायर्स को एडवांस पेमेंट अगर हम करेंगे गुड्स ऑफ परचेज के अगेंस्ट में, तब हमें टेली प्राइम सॉफ्टवेयर में पेमेंट वाउचर पर रहते हुए उसका ऑटो टीडीएस किस प्रकार डिडक्ट करना है। यानी कि जो 194Q की जो सेक्शन है वो यही कहती है कि चाहे आप अपने सप्लायर्स को क्रेडिट पहले करो, यानी कि चाहे आप उसकी परचेज वाउचर की एंट्री पहले करो या फिर आप उसकी उस गुड्स के अगेंस्ट में पेमेंट अगर आप एडवांस दे रहे हो, दोनों में से जो पहले होगा उस कंडीशन पे आपको 0.1% के हिसाब से टीडीएस है जो डिडक्ट करना होगा, अगर आपकी कंपनी 194Q सेक्शन के रूल के अंदर आती है तो। तो दोस्तों इस वीडियो हम सीखेंगे कि हम जब पेमेंट वाउचर में इसकी एंट्री करेंगे तो एंट्री करते वक्त हमें कौन सा मोड यूज करना पड़ेगा और कौन कौन सी फीचर्स को भी इनेबल करना पड़ेगा। तो वीडियो दोस्तों सारी प्रैक्टिकली रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि इसमें आपको वो सारी बातें समझ में भी आ जाएगी, आपको एंट्री करते वक्त कौन कौन से फीचर्स को इनेबल भी करना होगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, नॉलेजेबल लगे तो लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन करो, क्योंकि हम इस चैनल पर टेली प्राइम सॉफ्टवेयर और वीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों इससे पहले परचेज वाउचर की जब हम एंट्री करते हैं और एंट्री करते वक्त हमें उस सप्लायर्स का टीडीएस किस प्रकार डिडक्ट करना है उसकी एंट्री हमने पहले आपको बता दिया है, उसका वीडियो जो इस चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा भी, हम जब परचेज वाउचर की एंट्री करते हैं और परचेज वाउचर की एंट्री करते वक्त टीडीएस किस प्रकार डिडक्ट होता है तो उस वीडियो को आप जरूर देख लेना। उस वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आपको आई बटन पर भी इसका लिंक मिल जाएगा। और आज हम बात करने वाले हैं एडवांस पेमेंट के अगेंस्ट में अगर हम किस प्रकार टीडीएस है जो डिडक्ट करेंगे सप्लायर्स का। तो दोस्तों सबसे पहले हम 26Q रिटर्न को हम देख लेते हैं जो हमने इस परचेज वाउचर के अगेंस्ट में हमारी तैयार हुई थी। ये हमारा परचेज वाउचर था जो हमने पहले वाले वीडियो के अंदर आपको बताया था। कुछ इस तरीके के ट्रांजैक्शन हमने इसमें करी थी और इसी ट्रांजैक्शन के अगेंस्ट में ये पच्चीस सौ रुपये जो टीडीएस है ऑटोमेटिक डिडक्ट हुआ है। और एक बार 26Q रिटर्न को भी देख लेते हैं ताकि जब हम नई जो एंट्री करने के उस एंट्री करने के बाद में 26Q के रिटर्न पे क्या इफेक्ट आएगा वो भी हमें पता चलेगा। तो हम इसलिए डिस्प्ले पर, स्ट्रेटजी रिपोर्ट पर और टीडीएस रिपोर्ट पर जाएंगे और फ्रॉम 26Q को सिलेक्ट करना है आपको टीडीएस रिपोर्ट में आने के बाद में।
एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो एक ट्रांजैक्शन है आपके पास में, असेसेबल पे आपको 25 लाख रुपए शो हो रही है और जो टीडीएस है वो पच्चीस सौ रुपये हो रहा है 0.1% के अकॉर्डिंग। और अब हम करते हैं एक नया हम सप्लायर्स को क्रिएट करेंगे और उसको हम एडवांस पेमेंट की एंट्री करेंगे। तो इसके लिए हम वाउचर पे जाएंगे और वाउचर पे जाने के बाद आपको एफ आई यानी कि पेमेंट वाउचर सेलेक्ट करना है। तो अब आपको ध्यान करना है, अगर आप इस टाइप की एंट्री करनी हो, अभी अगर आपको सेम वाउचर पर ही TDS Deduct करना है तो सबसे पहले आपको इस डबल मोड को हटाना पड़ेगा। अभी आप देखो यहाँ पे जो प्रेजेंट टाइम में जो मोड आ रहा है एंट्री करने का वो डबल मोड है, आपको यहाँ पर करना सिंगल मोड। अब सिंगल मोड कैसे आएगा, इसके लिए आपको यहाँ पर चेंज मोड पे जाना पड़ेगा या आप कंट्रोल के साथ एच भी प्रेस कर सकते हो। और उसके बाद में यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है डबल एंट्री की बजाय आपको सिंगल एंट्री मोड। तो सिंगल मोड एंट्री करेंगे तो कुछ इस तरीके की विंडो हमारे सामने उत्पन्न हो जाएगी। और अब हम जो पेमेंट कर रहे हैं वो बैंक के थ्रू कर रहे हैं, तो हमने बैंक ऑफ इंडिया का एक लेजर क्रिएट कर लिया। तो याद रखना आपको जब बैंक ऑफ इंडिया का लेजर क्रिएट करोगे तो इसमें आप बैंक के लेजर के अंडर में आपको बैंक अकाउंट रखना है और बाकी आपको कोई टीडीएस इनेबल डिडक्टेबल करने की कुछ भी जरूरत नहीं है। सिंपल लेजर बनेगा जैसा अभी तक आप बनाते आ रहे हैं। तो बैंक ऑफ इंडिया का लेजर मैंने सेलेक्ट कर दिया और अब हम एक नया लेजर क्रिएट करते हैं एल सी के साथ। अब जैसे कि मैंने मान लिया बी एस एस ट्रेडर्स के नाम से एक नया लेजर क्रिएट कर दिया और ये हमारे सप्लायर्स हैं, तो इसको हम रखेंगे सेंड्री क्रेडिटर्स में। और जब सेंड्री क्रेडिटर्स में रखेंगे और इनका जब टीडीएस है जो एप्लीकेबल है, यानी कि हम इस सप्लायर्स का टीडीएस काटेंगे, तो इस कंडीशन में हमें इस टीडीएस डिडक्टेबल को यस करना पड़ेगा। और यस करेंगे तो उसके बाद में जो डिडक्टिव टाइप है यानी कि एस एस ट्रेडर्स है वो कौन सी कैटेगरी में है वो हम सेलेक्ट करेंगे। अब मैं इसको अभी फिलहाल इंडिविजुअल एच एफ रेजिडेंस सेलेक्ट कर रहा हूँ। और उसके बाद आपको ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा deduct TDS in same voucher, इसको आपको यस करना है और यूज एडवांस एंट्रीज इसको भी आपको यस कर लेना है। अगर ये फीचर्स आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप एफ बारह प्रेस कीजिए और उसके बाद में आप यहाँ से इन फीचर्स को इनेबल कर सकते हो। और ये फीचर्स किस तरीके से इनेबल होते हैं ये भी इस पर भी मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है, उसको भी आप देख सकते हो। और उसके बाद में आपको TDS on purchase of goods का ये जो टीडीएस नेचर ऑफ पेमेंट की क्लास आपको क्रिएट करनी पड़ेगी, जो कि मैं पहले वाली वीडियो में मैं बता चुका हूँ। इसको हम सेलेक्ट करेंगे और एंड ऑफ लिस्ट करेंगे। एडवांस हम जब टीडीएस एंट्री को सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर ये देख रहे हैं इग्नोर सरचार्ज एग्जम्पशन लिमिट, इसको आपको नो रखना है। ओके, नो रखेंगे और उसके बाद में इस विंडो को हम कर देंगे और इसको यहाँ पर आप इग्नोर इनकम टैक्स लिमिट इसको एप्लीकेबल करना है और TDS on purchase of goods को भी एप्लीकेबल करके और इसको हम सेव करेंगे। अब याद रखना यहाँ पर आपको पेन नंबर देना कंपलसरी है, अदरवाइज ये 0.1% के बजाय ये 5% के हिसाब से TDS Deduct कर लेगा। तो मैं यहाँ पर पेन नंबर डाल देता हूँ और बाकी आप जीएसटी को रेगुलर वगैरह हम कर सकते हैं। अब मान लीजिए मैंने इस सप्लायर्स को 80 लाख रुपए की पेमेंट करनी है, तो मैं 80 लाख रुपए यहाँ पे एक बार अमाउंट है मैं पोस्ट करूँगा 80 लाख। आप देख रहे हो मैंने 80 लाख रुपए पेमेंट कर दी और ये मेरी एडवांस पेमेंट जा रही है। तो एडवांस पेमेंट के अगेंस्ट में आप चाहो तो यहाँ से एडवांस को भी सिलेक्ट कर सकते हो या न्यू रेफरेंस सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप न्यू रेफरेंस सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा अभी एडवांस पेमेंट, आप यहाँ पे लिख सकते हो, या अदरवाइज आप यहाँ पे न्यू रेफरेंस के बजाय चाहे तो आप यहाँ से भी एडवांस को सिलेक्ट कर सकते हो। अब आपके पास है जो इनवॉइस नंबर अभी है नहीं, इनवॉइस नंबर आएगा तब हम यहाँ पर डाल देंगे, एंटर प्रेस करेंगे। अब उसके बाद में हमने एक टैक्स लायबिलिटीज का हमने एक लेजर क्रिएट किया हुआ है 194Q TDS on purchase, इसको सिलेक्ट करेंगे। जब ये जो लेजर क्रिएट किया हुआ है ये अंडर ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंडर में किया हुआ है, ये ध्यान रखना। और इसका जो टैक्स टाइप है वो टीडीएस सेलेक्ट किया हुआ है। कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर हमारे से एक एसेसेबल वैल्यू पूछेगा। अगर ये ऑप्शन आपके पास नहीं आ रहा है तो आपको ध्यान रखना है, इसी यहीं पे रहते हुए आपको F12 प्रेस करना है और F12 प्रेस करने के बाद में आपके पास में भी अलाउ मॉडिफिकेशन एसेसेबल वैल्यू, इसको यस करना है। अगर आपको इसको यस नहीं करोगे तो आपको यहाँ पर जो ये वैल्यू जो दिखाई दे रही है ये वैल्यू यहाँ से हट जाएगी। और अब हमें इसकी जो एग्जम्पशन लिमिट है 50 लाख रुपए की उसको छोड़ना है और उसके बाद की जो अमाउंट बचती है 30 लाख रुपए, वो वैल्यू हमें यहाँ पर डालनी है। तो हम यहाँ पर डालेंगे 30 लाख, तो हमने ये 30 लाख रुपए की वैल्यू डाल दी है और नोट एप्लीकेबल करेंगे। तो जैसे ही हमने 30 लाख रुपए डाला तो यहाँ पे आप देख रहे हो इसकी जो अमाउंट है माइनस तीन हजार रुपये ऑटोमेटिक ही डिडक्ट होगी। और अब इसकी जो अमाउंट जो पेबल है वो ये अमाउंट बचेगी इसमें से सेवन नाइन नाइन्टी सेवन थाउजेंड रुपये की, यानी कि इसमें से जो 80 लाख रुपए हैं, 80 लाख रुपए में से अब तीन हजार रुपये टीडीएस है जो डिडक्ट हो चुका है। और इस एंट्री को हम यहाँ पर करेंगे सेव। बाकी आप अपना जो यूटीआर नंबर है, चेक नंबर है वो आप डाल सकते हो और उसको हम ओवरराइट पे क्लिक करेंगे। और अब ये एंट्री करने के बाद ये देखेंगे इसका 26 क्यू टीडीएस रिटर्न पर क्या इफेक्ट आया है। तो इसके लिए वापस हम डिस्प्ले पर जाएंगे, स्ट्रेटजी रिपोर्ट पर जाएंगे और टीडीएस रिपोर्ट को सिलेक्ट करेंगे, 26 क्यू रिटर्न को देखेंगे। तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पर जो इसकी अमाउंट है वो पहले आपको यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये जो शो हो रही थी वो अब पचपन सौ रुपये की हो गई है। अगर इस पर हम इंटर प्रेस करेंगे, जैसे हम इस पर इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो वो दोनों के दोनों लेजर हमारे पास यहाँ पर शो हो गए। ये जो सुमित एंड कंपनी का जो लेजर है वो हमने जो फर्स्ट वीडियो के अंदर जो परचेज वाउचर की एंट्री करी थी वो वाला है, और ये एस एस ट्रेडर्स की अभी जो हमने एंट्री आपके सामने करी है इसका जो टीडीएस है 30 लाख रुपए के ऊपर वो ये तीन हजार रुपये ऑटोमेटिक डिडक्ट हो गया है। और यहाँ पर भी इसकी एंट्री, अब आपको यहाँ पे अलग से कोई जर्नल एंट्री करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने उस पेमेंट वाउचर यानी कि सेम वाउचर में ही इस एंट्री को डिडक्ट कर दिया है। अगर हम इसकी टैक्स लायबिलिटी अगर हम देखेंगे हमारी बैलेंस शीट में जाके, तो इसके लिए हम बैलेंस शीट पर जाएंगे और अगर हम यहाँ पर देखें ड्यूटीज एंड टैक्सेस को, तो आप यहाँ पर देखो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में भी आपको पचपन सौ रुपये क्रेडिट शो करेगा। और ये वही लेजर आ रहा है जो हमने अंडर ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंदर क्रिएट किया था 194Q TDS on goods purchase. आपको सेम लेजर ही रखना चाहिए, आप एडवांस पेमेंट कर रहे हो तो भी आपको ये सेम लेजर रखना है, चाहे आप परचेज वाउचर की एंट्री कर रहे हो तब भी आपको सेम ही लेजर रखना है, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। जब इस पे इंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने आप देख रहे हो ये दोनों ही ट्रांजेक्शन हमें दिखेगी, पच्चीस सौ रुपये वाली और एक तीन हजार रुपये वाली। तो दोस्तों इस तरीके से हम पेमेंट वाउचर में ये एडवांस पेमेंट की एंट्री इजीली तरीके से कर सकते हैं टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।